नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन हमारे चैनल में और Navratri घट स्थापना मुहूर्त के इस एपिसोड में। यह समय आपदा काल है, महामारी का है और इस समय हमें देवी कृपा, ईश्वरीय कृपा की बहुत अधिक आवश्यकता है। इस कोविड 19 कोरोना वायरस के समय Navratri का आगमन हो रहा है। इस पर्व का हमें पूजा, उपासना, हवन, कीर्तन करके अधिक से अधिक लाभ उठाना चाहिए। जिस प्रकार से आप सभी देशवासियों ने 22 मार्च को जनता कर्फ्यू में साथ दिया है और साय पांच बजे ताली बजा करके, घंटी, थाली, शंख बजा करके उत्साहवर्धन किया है, इसके लिए आप सभी बधाई के पात्र हैं। आप सभी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। इस पांच मिनट के ताली, घंटी, शंख बजाने से एक साथ वातावरण में कंपन होने से विषाणुओं का नाश हुआ है और इसका लाभ आपको ही रोगों से राहत के रूप में मिलेगा। तो क्यों नहीं आने वाले Navratri के नौ दिनों तक आप रोजाना सायंकाल में पांच बजे आरती का नियम अपना लें। एक साथ पूरे देश में शाम पांच बजे आरती करने से, धूप दीप अगरबत्ती करने से, घंटी की ध्वनि से कहीं ज्यादा इस स्थिति की नकारात्मकता का नाश हो पाएगा। एक विशेष सूचना दे रहा हूं मैं आपको कि इस वर्ष चैत्र Navratri में मां दुर्गा नौका पर सवार होकर के आ रही है। इसका तात्पर्य यह है कि सर्व सिद्धि की प्राप्ति होगी। इस बार Navratri पूरे नौ दिन की हो रही है, यह भी एक शुभ सूचना है। इसका सामान्य तौर पर आप तात्पर्य ये लगा सकते हैं कि ये जो बीमारी है, यह जो महामारी है, इससे हम सकुशल बच जाएंगे, अर्थात इस बीमारी का नाश होगा। सर्व सिद्धि का अर्थ यही है कि जो हम प्रयास कर रहे हैं इस बीमारी से निकलने में, एकांतवास में, अपने आप को क्वारंटाइन करने में, इन सब का आपको फायदा मिलेगा। सिर्फ आपने हिम्मत रखनी है, धैर्य रखना है और साथ ही साथ अपने आप को और अपने परिवार को सुरक्षित रखने का प्रयास करना है। साल में चार बार Navratri आती है। आषाढ़ और माघ में आने वाले नवरात्र गुप्त नवरात्र होते हैं, जबकि चैत्र और आश्विन में प्रगट Navratri होती है। Navratri यानी कि नौ रातें। चैत्र नवरात्र हिंदुओं के प्रमुख त्योहारों में से एक है। चैत्र Navratri के प्रथम दिन से, प्रतिपदा से हिंदू नववर्ष आरंभ होता है, जबकि शारदीय Navratri बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। Navratri के दौरान मां दुर्गा के सभी नौ रूपों की पूजा की जाती है। Navratri के नौ दिनों को बेहद पवित्र माना जाता है। इस दौरान भक्त देवी के नौ रूपों की आराधना कर उनसे आशीर्वाद मांगते हैं। मान्यता है कि नौ दिनों में जो भी सच्चे मन से मां दुर्गा की पूजा, आराधना, उपासना करता है, उनकी सभी इच्छाएं, मनोकामनाएं पूर्ण होती है। और हमारी मनोकामना, हमारी जो इच्छा है, वो इस समय इस महामारी से निपटने की है, अर्थात इस महामारी का शमन हो जाए, इस महामारी का संपूर्ण विनाश हो जाए, यही सबसे बड़ी इच्छा है।
इस वर्ष चैत्र Navratri का प्रारंभ 25 मार्च दिन बुधवार से हो रहा है। Navratri में प्रत्येक दिन मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की बारी बारी से विधि पूर्वक आराधना की जाती है। अष्टमी के दिन कन्या पूजन का विधान है। वहीं चैत्र Navratri की महानवमी को रामनवमी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान श्री राम का जन्म हुआ था। चैत्र Navratri के प्रारंभ को महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा के तौर पर भी जाना जाता है और कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में इस पर्व को युगादि के रूप में मनाया जाता है। भारतीय शास्त्रों के अनुसार Navratri पूजन तथा कलश स्थापना चैत्र शुक्ल प्रतिपदा के दिन सूर्योदय से एक तिहाई भाग अर्थात दस घटी बीत जाने के बाद शुभ मुहूर्त में करना चाहिए। रात के समय और अमावस्या के दिन घट स्थापना वर्जित है, वर्जित माना गया है। अगर किसी कारणवश आप उस समय कलश स्थापित न कर पाएं तो अभिजीत मुहूर्त में कलश स्थापित कर सकते हैं। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Navratri स्थापना पूजन द्विस्वभाव लग्न में करना शुभ होता है। मिथुन, कन्या, धनु और मीन ये चारों राशि द्विस्वभाव राशि है, अतः इसी लग्न में पूजा प्रारंभ करनी चाहिए। 25 मार्च प्रतिपदा के दिन रेवती नक्षत्र और ब्रह्म योग होने के कारण सूर्योदय के बाद में शुभ मुहूर्त मीन लग्न और लाभ के चौगड़िए में पूजन कर सकते हैं अथवा अभिजीत मुहूर्त में कलश स्थापना करना शुभ है। ये जो सूर्योदय का मुहूर्त है ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैंने स्क्रीन पर एक बॉक्स दिया है जिसमें यह स्थापना का मुहूर्त दिया है और साथ में अभिजीत मुहूर्त भी दिया है। तो कलश स्थापना के साथ में ही Navratri आरंभ हो जाएगी। अब इस दिन जो प्रातःकाल में स्थापना नहीं कर पाए, घट स्थापना नहीं कर पाए, वे लोग इस दिन अभिजीत मुहूर्त बारह बज के चौबीस मिनट दोपहर से एक बज के चार मिनट दोपहर तक है, जो ज्योतिष शास्त्र में स्वयं सिद्ध मुहूर्त माना गया है। साथ ही इस समय काल में मिथुन लग्न भी पड़ रहा है, जो कि द्विस्वभाव लग्न है। अतः इस मिथुन लग्न में ग्यारह बज के बारह मिनट से एक बज के पच्चीस मिनट तक पूजा या कलश स्थापना अधिक शुभ रहेगी। घट स्थापना ही शक्ति की देवी का आह्वान है। Navratri में तन और मन से निर्मल रहना चाहिए, विचारों में शुद्धता रहनी चाहिए। कलश स्थापना से लेकर के कन्या पूजन तक आपको फलाहार करते हुए व्रत करना चाहिए। यदि किन्हीं कारणों से आप प्रत्येक दिन फलाहार पर नहीं रह सकते हैं तो दिन भर व्रत रखें और शाम को माता की पूजा के बाद में शाकाहारी भोजन कर सकते हैं। यदि आप स्वास्थ्य कारणों से व्रत नहीं रख सकते हैं तो सिर्फ उपासना भक्ति ही करें।
इस Navratri आप अधिक से अधिक घर के सभी सदस्य अपने अपने कमरों में रहें या घर में उचित दूरी बना करके एक साथ में इस मंत्र का उच्चारण करते हुए जाप करें या हवन करें। यह विशेष मंत्र दुर्गा सप्तशती में महामारी नाश के लिए दिया हुआ है। मंत्र अच्छे ढंग से सुन लीजिए, साथ में उच्चारण कर लीजिए। इस मंत्र का मैंने स्क्रीनशॉट साइड में बॉक्स दिया है, उसका फोटो खींच सकते हैं, इस एपिसोड को सेव कर सकते हैं, Share कर सकते हैं और इस मंत्र को लिख करके अपने पूजा स्थान पर या जो भी लॉबी है जहां आप सब लोग ज्यादा समय तक बैठेंगे, ज्यादा समय तक मंत्र जाप करेंगे, वहां टांग सकते हैं। मंत्र इस प्रकार है। जयंती मंगला काली भद्रकाली कृपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। मंत्र फिर सुन लीजिए। जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। इस मंत्र का आप लोग ज्यादा से ज्यादा जाप करें, ज्यादा से ज्यादा उच्चारण करें, ताकि हम इस महामारी से जीत पाएं, इस महामारी से बच पाएं। हिंदू नववर्ष के इस पावन पर्व पर मैं मां जगतजननी दुर्गा से प्रार्थना करता हूं कि संपूर्ण विश्व को सुख, शांति, समृद्धि प्रदान करे, रोग मुक्त होने का आशीर्वाद प्रदान करे और ये जो महामारी है इससे हमें त्राण दे, अर्थात इससे हमारी रक्षा करे। आप सभी स्वस्थ हों, आप सभी प्रसन्न रहें, अपने अपने परिवार का, छोटे छोटे बच्चों का और अपने घर के बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार। Navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मां जगतजननी आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।